इस वीडियो में है क्लास टेंथ के सब्जेक्ट मैथ्स का चैप्टर नंबर ट्वेल्व, जिसका नाम है areas related to circles. Areas related to circles का ये पार्ट टू है, जिसमें करेंगे एक्सरसाइज 12.1। एक्सरसाइज 12.1 में टोटल पाँच क्वेश्चन हैं, एक एक करके सभी क्वेश्चंस को इसी वीडियो में सोल्व करेंगे। इसके अलावा चैप्टर नंबर 12 के जो भी ये अदर पार्ट्स हैं, सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, सभी पार्ट्स को देख लेना और अच्छी तरह से समझ लेना। नेक्स्ट पेज से शुरू करते हैं एक्सरसाइज 12.1। एक्सरसाइज 12.1 के सबसे पहले क्वेश्चन में आ जाता है the radii of two circles are 19 centimetre and 9 centimetre respectively, find the radius of the circle which has circumference equal to the sum of the circumferences of the two circles. Question number one में हमें दो सर्किल दिए गए हैं जिनका रेडियस 19 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर दिया गया है। अगर इन दोनों सर्किल के सर्कमफ्रेंस को ऐड कर दिया जाए तो कोई थर्ड सर्किल बन जाता है जिसका रेडियस हमें फाइंड करना है। सो सॉल्यूशन में सबसे पहले इस तरह से तीन सर्किल बना लेंगे अलग-अलग। ऊपर वाले जो सर्किल्स हैं ये हमें गिवन दिए गए हैं, इनका रेडियस हमें दिया गया है, यानी कि फर्स्ट जो सर्किल है मान लेते हैं इसका रेडियस होगा आर वन जो हमें दिया गया है नाइन सेंटीमीटर ये वाला। इसके बाद 19 सेंटीमीटर ये वाला हो जाएगा हमारा सर्किल जिसका रेडियस मान लेते हैं अपनी तरफ से होगा are to, ये हमें 19 सेंटीमीटर दिया गया है। अब हमें क्या निकालना है, जो थर्ड सर्किल बनेगा इन दोनों के सर्कमफ्रेंस को ऐड करने पर इसका रेडियस क्या होगा। सो मान लेते हैं इसका जो रेडियस है वो होगा आर थ्री, इसी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। क्वेश्चन में हमें कंडीशन दी गई है कि जो भी हमारे गिवन सर्किल हैं जिनका रेडियस हमें दिया गया है, अगर इन दोनों सर्किल के सर्कमफ्रेंसेस को ऐड कर देते हैं तो इस वाले सर्किल के सर्कमफ्रेंस के इक्वल हो जाता है। तो इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्किल वाले फॉर्मूले से। फॉर्मूला यहां पर लिख देता हूं, सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्किल, सर्किल का सर्कमफ्रेंस का फॉर्मूला हो जाता है टू पाई आर. अब सिंपल सी बात है, क्वेश्चन में कंडीशन जो दी गई है उसके अकॉर्डिंग चलेंगे। हमें क्या करना है, फर्स्ट वाले और सेकंड वाले जो भी हमारे ये सर्किल हैं इन दोनों सर्किल के सर्कमफ्रेंस को ऐड कर देना है। फॉर्मूले में यहाँ पर आर है लेकिन इसमें रेडियस क्या है आर वन, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा हमारा टू पाई आर वन, इसमें ऐड करेंगे दूसरे वाले सर्किल का सर्कमफ्रेंस, इसका फॉर्मूला are की जगह पर यहाँ पर आ जाएगा are to, सो यहाँ पर आ जाएगा टू पाई are to. इन दोनों सर्किल के सर्कमफ्रेंस को अगर ऐड कर देते हैं तो वो होता है थर्ड वाले सर्किल के सर्कमफ्रेंस के इक्वल। सो इक्वल्स टू में यहां पर आ जाएगा टू पाई और इस थर्ड वाले सर्किल का रेडियस क्या है, आर की जगह पर क्या रखेंगे आर थ्री, इसका रेडियस है आर थ्री. अब सिंपल सी बात है, फॉर्मूले से ही सोल्व करते हैं, वैल्यूज बाद में पुट करेंगे। सोल्व करने के लिए आप देख सकते हो इस वाली टर्म में टू पाई आता है और इस वाली टर्म में भी टू पाई आता है, यानी कि टू पाई को कॉमन लिया जा सकता है। टू पाई कॉमन लेने पर बचेगा क्या, देख सकते हो इसमें से टू पाई कॉमन ले लिया तो यहां बचेगा आर वन, लिख देंगे यहां पर आ जाएगा आर वन, इसके बाद प्लस साइन हमारा एज it is आ जाएगा, यहां से टू पाई कॉमन लेने पर बचेगा R two. सो यहाँ पर आ गया हमारा are to bracket close करके इक्वल्स टू में हमारा टू पाई और R three as it is लिख दिया जाएगा। आप देख सकते हो टू पाई इस साइड में भी है, टू पाई इस साइड में भी है, यानी कि टू से टू कैंसिल हो जाएगा और पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा। हमारी वैल्यूज क्या आएंगी, आर वन प्लस में are to equal होगा, इस साइड में हमारी वैल्यू बचती है आर थ्री, सो यहाँ पर आ जाएगा आर थ्री। हमें क्या फाइंड करना है, आर थ्री यानी कि इस वाले सर्किल का radius. So R one R two की वैल्यूज पुट कर देते हैं, आर वन की नाइन, are to की नाइनटीन। सो यहाँ पर आ जाएगा नाइन प्लस में are to की वैल्यू पुट कर देते हैं नाइनटीन, इक्वल्स टू में क्या होगा, इक्वल्स टू में आर थ्री की वैल्यू हमें मिल जाएगी। इस साइड में हम अपना R three as it is रखेंगे, नाइन और नाइनटीन को ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा ट्वेंटी एट और इक्वल्स टू में आ जाता है आर थ्री। हमें यही फाइंड करना था, तो ये हो जाएगा आर थ्री यानी कि इस वाले सर्किल का रेडियस। बिल्कुल सिंपल है, इस वाले सर्किल का सर्कमफ्रेंस इन दोनों सर्किल के सर्कमफ्रेंस का एडिशन है, तो सर्कमफ्रेंस वाला कॉन्सेप्ट अप्लाई करके इस वाले का रेडियस हम डायरेक्ट फाइंड कर सकते हैं। और फाइंड करने के लिए आपको पता होना चाहिए सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्किल का फॉर्मूला। सो इसी आंसर के साथ क्वेश्चन नंबर वन हो जाता है कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर टू के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर टू, इसमें है the radii of two circles are eight centimetre and six centimetre respectively, find the radius of the circle having area equal to the sum of areas of the two circles. Question number two में भी हमें दो सर्किल दिए गए हैं जिनका रेडियस एट सेंटीमीटर और सिक्स सेंटीमीटर हमें दिया गया है। अगर इन दोनों सर्किल के एरिया को ऐड कर दिया जाए तो एक थर्ड सर्किल बनता है जिसका रेडियस हमें फाइंड करना है। सो इसके भी सॉल्यूशन में इस तरह से हम तीन सर्किल बना लेंगे। ऊपर वाले दो सर्किल का रेडियस हमें दिया गया है, फर्स्ट वाले सर्किल के रेडियस को मान लेंगे हम आर वन जो हमें दिया गया है सिक्स सेंटीमीटर, दूसरे वाले सर्किल के रेडियस को मान लेंगे are to जो हमें दिया गया है एट सेंटीमीटर। अगर इन दोनों सर्किल के एरिया को ऐड कर दिया जाए तो एक थर्ड सर्किल बन जाता है। मान लेते हैं इसका रेडियस होगा आर थ्री, यही हमें फाइंड करना है, इसी की वैल्यू हमें निकालनी है। क्वेश्चन में एरिया ऑफ सर्किल की बात की गई है तो एरिया ऑफ सर्किल का फॉर्मूला यूज करके इस क्वेश्चन को सोल्व किया जाएगा। फॉर्मूला यहां पर लिख देता हूं। सबसे पहले एरिया ऑफ सर्किल फॉर्मूला होता है इसका पाई आर स्क्वायर। बिल्कुल सिंपल सा फॉर्मूला है, अप्लाई करते हैं इसे इस क्वेश्चन पर। हमें क्या करना है, फर्स्ट वाले सर्किल और सेकंड वाले सर्किल के एरिया को ऐड करना है। सो फर्स्ट वाले सर्किल का रेडियस हमें आर वन दिया गया है तो यहां पर आ जाएगा हमारा पाई आर वन का स्क्वायर। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे जो हो जाएगा हमारा पाई are to का स्क्वायर। अगर इन दोनों सर्किल के एरिया को ऐड करते हैं तो वो इक्वल होता है थर्ड वाले सर्किल के एरिया के इक्वल। सो इक्वल्स टू में यहां पर आ जाएगा पाई आर थ्री, रेडियस यहाँ पर क्या है आर थ्री और इसका हो जाएगा यहाँ पर स्क्वायर। अब इसको सोल्व करेंगे, यहाँ पर आर वन और are to की वैल्यूज अभी पुट नहीं करनी है, सबसे पहले पाई को एलिमिनेट करेंगे। ऐसे ही सोल्व करेंगे, देख सकते हो यहाँ पर है पाई आर वन का स्क्वायर, यहाँ पर पाई आ जाता है और इसमें भी पाई है, यानी कि पाई को यहाँ पर कॉमन लिया जा सकता है। पाई कॉमन लेने पर बचेगा क्या, यहाँ पर बचेगा आर वन का स्क्वायर लिख देते हैं, यह आ गया आर वन का स्क्वायर, इसके बाद प्लस का साइन लगाएंगे और इस वाले में से पाई कॉमन लेने पर अब बचेगा are to का स्क्वायर। सो यहाँ पर आ जाएगा हमारा are to और इसका स्क्वायर, इसके बाद इक्वल्स का साइन लगाकर यहाँ पर पाई आर थ्री और इसका स्क्वायर एज it is आ जाएगा। आप देख सकते हो इस साइड में भी पाई है, इस साइड में भी पाई है, यानी कि पाई से पाई को कैंसिल कर देंगे। अब आर वन और are to की वैल्यूज को पुट करेंगे। आप देख सकते हो आर वन का स्क्वायर है, आर वन की वैल्यू हमें सिक्स दी गई है, आर वन की जगह पर सिक्स रखा, आर वन का स्क्वायर है तो सिक्स का भी स्क्वायर हो जाएगा, इसके बाद प्लस का साइन लगाएंगे। Are to की वैल्यू हमें एट दी गई है, are to का यहाँ पर स्क्वायर है, तो यहाँ पर एट का भी स्क्वायर हो जाएगा, इसकी वैल्यू का भी स्क्वायर हो जाएगा। अब इसके इक्वल में आर थ्री का स्क्वायर है, ये एज it is आ जाएगा, इसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है। वैल्यू पुट हमने कर दी है, अब इसको सोल्व कर लेते हैं। सिक्स का स्क्वायर, सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा थर्टी सिक्स, इसके बाद प्लस का साइन लगाएंगे, एट का स्क्वायर यानी कि एट को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा सिक्सटी फोर और इक्वल्स टू में आर थ्री का स्क्वायर एज it is है। थर्टी सिक्स और सिक्सटी फोर इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा हंड्रेड और इक्वल्स टू में आर थ्री और इसका स्क्वायर एज it is. हमें आर थ्री स्क्वायर की वैल्यू नहीं निकालनी है, हमें निकालनी है आर थ्री की वैल्यू, यानी कि इस स्क्वायर को हटाना पड़ेगा। और स्क्वायर हटाने का सबसे अच्छा तरीका है रूट लगा दो। अगर इस साइड में रूट लगाया है तो इस साइड हंड्रेड पे भी हमें रूट लगाना होगा। अब इस साइड में हंड्रेड को किस तरह से लिखा जा सकता है, टेन मल्टीप्लाई में टेन, रूट इस पे एज it is लगा रहेगा, इक्वल्स टू में जो यहाँ पर आर थ्री स्क्वायर पे रूट लगा है, स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा हमारा आर थ्री। और यहाँ पर आप देख सकते हो टेन मल्टीप्लाई टेन, टेन का पेयर बन गया, रूट से एक वैल्यू बाहर निकल जाएगी। सो यहाँ पर आ जाएगा टेन और इक्वल्स टू में आर थ्री हमारा एज it is. यही हो जाएगा हमारे क्वेश्चन नंबर टू का आंसर, यानी कि इस वाले सर्किल का रेडियस। आर थ्री की वैल्यू हमने फाइंड कर ली है टेन सेंटीमीटर। बिल्कुल सिंपल है, दोनों सर्किल के एरिया को ऐड करने पर थर्ड वाले सर्किल के एरिया के इक्वल हो जाता है। तो इस वाले कॉन्सेप्ट से थर्ड वाले सर्किल का रेडियस हम फाइंड कर सकते हैं। सो ये हो जाएगा हमारे थर्ड वाले सर्किल का रेडियस, यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का आंसर। क्वेश्चन नंबर टू हो जाता है कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें है figure depicts an archery target marked with its five scoring regions from the centre outwards as gold, red, blue, black and white. The diameter of the region representing gold score is 21 centimeter and each of the other band is 10.5 centimeter wide. Find the area of each of the five scoring regions. Question number three में हमें आर्चरी टारगेट के स्कोरिंग रीजन्स दिए गए हैं। सबसे सेंटर में गोल्ड है, उससे बाहर रेड, उससे बाहर ब्लू, उससे बाहर ब्लैक और उससे बाहर व्हाइट। जो सबसे सेंटर में गोल्ड है इसका डायमीटर हमें 21 सेंटीमीटर दिया गया है और इस गोल्ड के बाद जो भी रेड, ब्लू, ब्लैक और व्हाइट है हर एक बैंड 10.5 सेंटीमीटर वाइड यानी कि चौड़ा है। हमें हर एक कलर रीजन के एरिए को फाइंड करना है। सबसे पहले सेंटर से शुरू करेंगे। जो ये गोल्ड रीजन है, गोल्ड वाला पार्ट है, इसका एरिया क्या होगा ये पता लगा लेते हैं इस वाले पेज पर। रेड वाले का नेक्स्ट वाले पेज पर पता लगाएंगे। सो उसके लिए यहां पर मैं लिखता हूं एरिया ऑफ गोल्ड रीजन। ये गोल्ड वाले रीजन का एरिया निकालने के लिए यूज करेंगे एरिया ऑफ सर्किल, जो होता है हमारा पाई आर स्क्वायर। सिंपली इसमें वैल्यूज पुट करनी है, लेकिन उसके लिए हमें पता होने चाहिए गोल्ड वाले जो रीजन है इसके रेडियस। रेडियस तो हमें नहीं दिया गया है, लेकिन यहाँ पर डायमीटर गिवन है 21 centimetre. So D equals to में हमें दिया गया है 21 सेंटीमीटर। डायमीटर की वैल्यू दी गई है तो रेडियस फाइंड करना बिल्कुल ईजी होता है। जो भी हमारा डायमीटर हमें 21 दिया गया है इसको 2 से डिवाइड कर देंगे, इसका हाफ कर देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा इस गोल्ड वाले रीजन का रेडियस 21 अपॉन में 2 सेंटीमीटर। इसे कैंसिल नहीं करेंगे, एज it is फॉर्मूले में रख देंगे। सो फॉर्मूला हमारा क्या था, यहां पर आप देख सकते हो पाई आर स्क्वायर। पाई की वैल्यू क्या रखेंगे, यहां पर आ जाएगी हमारी 22 अपॉन में 7। इसके बाद मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे, आर का स्क्वायर करना है, आर की वैल्यू है 21 अपॉन में 2। सो 21 अपॉन में 2 एक बार लिख देंगे, इसका स्क्वायर करना है तो इसी वैल्यू को फिर से यहां पर मल्टीप्लाई भी कर देंगे, फिर से यहां पर आ जाएगा 21 अपॉन में 2। स्क्वायर का मतलब क्या होगा, आर को आर से ही मल्टीप्लाई करना, यानी कि इसकी वैल्यू को इसी की वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देना है। अब यहां पर कैंसिल करेंगे, देख सकते हो 7 है, ऊपर 21 है, 7 के टेबल में आता है, सो सेवन थ्री जा हो जाएगा 21। इसके बाद यहां पर 2 है और यहां पर 22 है, 2 से 22 को कैंसिल किया जा सकता है 11 टाइम्स पर। अब कैलकुलेशन कर लेते हैं, जो भी वैल्यू कैंसिल हो सकती थी हमने कर दी है। कैलकुलेशन बिल्कुल सिंपल होगी हमारी। 11 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 33। उसके बाद मल्टीप्लाई में 21 एज it is रहेगा और डिनोमिनेटर में हमारी वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर 2, इसको एज it is यहाँ पर लिख देंगे। अब इसके बाद ऊपर वाली वैल्यू 33 और 21 को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 693 और डिनोमिनेटर में 2 हमारा एज it is. 2 से ऊपर वाली वैल्यू को कैंसिल करेंगे, सो सिंपली 2 थ्री ज़ा आ जाएगा 6, उसके बाद 2 के टेबल में 9 नहीं आता है लेकिन 2 फोर ज़ा होता है 8, यहाँ पर बचेगा 1, उसके पीछे लगाएंगे 3 तो हो जाएगा 13। 2 के टेबल में 13 नहीं आता है लेकिन 2 सिक्स ज़ा 12 जरूर होता है। 13 में से 12 को माइनस करेंगे तो बचेगा 1 जो कि 2 से छोटा है। 2 से छोटा है तो यहाँ पर उसके लिए पॉइंट लगा लेंगे और उस 1 के पीछे 0 लगा देंगे तो हो जाएगा 10। अब 2 के टेबल में 10 आता है 5 टाइम्स पर, यानी कि जो भी हमारा ये गोल्ड वाला पार्ट है, गोल्ड वाला रीजन है, इसका एरिया हो जाएगा 346.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। गोल्ड वाले रीजन का हमें डायमीटर दिया गया था, डायमीटर से हमने रेडियस फाइंड किया, उसके बाद फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करके हमने फाइंड कर लिया है गोल्ड रीजन का एरिया। इस गोल्ड रीजन का डायमीटर दिया गया था 21 सेंटीमीटर, डायमीटर से हमने रेडियस फाइंड कर लिया, इस फॉर्मूले में वैल्यूज पुट की तो हमें मिल गया इस गोल्ड रीजन का एरिया। अब रेड रीजन का एरिया भी हमें फाइंड करना है, इसको नेक्स्ट पेज पर फाइंड करेंगे, लेकिन आपको याद रखना है गोल्ड रीजन का एरिया क्या था, इसकी जरूरत पड़ेगी हमें रेड रीजन का एरिया फाइंड करने के लिए। गोल्ड वाले रीजन का एरिया हमने फाइंड कर लिया था 346.5 सेंटीमीटर स्क्वायर पीछे वाले पेज पर। अब हमें फाइंड करेंगे रेड वाले रीजन का एरिया। अकेले रेड वाले रीजन का एरिया फाइंड नहीं किया जा सकता है, सो हम क्या करेंगे, गोल्ड और रेड इन दोनों को मिलाकर एरिया फाइंड कर लेते हैं। गोल्ड और रेड रीजन का एरिया फाइंड करने के लिए हमें रेडियस पता लगाना होगा गोल्ड से लेकर, यानी कि सेंटर से लेके रेड वाले रीजन के एज तक। इस गोल्ड वाले रीजन का डायमीटर पीछे वाले पेज पर दिया था 21 सेंटीमीटर। इसके बाद हमें क्या बोला था, जो भी ये बैंड्स हैं, रेड कलर का बैंड है, ये कितना चौड़ा है, 10.5 सेंटीमीटर। सो ये इस साइड में भी 10.5 होगा और इस साइड में भी 10.5 होगा। लिख देते हैं, ये यहाँ पर भी 10.5 सेंटीमीटर होगा और यहाँ पर इस साइड में भी 10.5 सेंटीमीटर इसकी विड्थ होगी। अब बात कर लेते हैं डायमीटर की। डायमीटर फाइंड करना इजी है बिल्कुल। जो भी ये गोल्ड और रेड वाला रीजन है इसका एरिया हमें फाइंड करना है, तो इसके डायमीटर में एक सिंपल स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे सेंटर से होती हुई। आप देख सकते हो यहां से यहां तक जो रेड वाले बैंड में है ये 10.5 हो गई, उसके बाद गोल्ड वाले रीजन में जो है ये 21 सेंटीमीटर हो गई और फिर से रेड वाले पार्ट में जो है ये फिर से 10.5 हो गई। सो डायमीटर क्या आएगा हमारा, d इक्वल्स टू में तीनों को ऐड कर देंगे जो भी यहां पर हमें ये मिले हैं, इन तीनों को ऐड करेंगे। सो सबसे पहले 10.5 ये वाला हमारा यहाँ पर एज it is आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हो 21 हमें दिया गया है, सो 21 आ गया। इसके बाद लास्ट में यहाँ पर कितना है 10.5, तीनों को ऐड कर दिया है हमने। ऐड करने पर कितना मिलेगा 40।
टू। टेन पॉइंट फाइव में टेन पॉइंट फाइव ऐड करेंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन और ऐड कर देंगे तो हमें मिल जाएगा फोर्टी टू। डायमीटर फोर्टी टू हो गया तो हमारा रेडियस क्या होगा? रेडियस क्या होता है? डायमीटर का हाफ। डायमीटर हमारा फोर्टी टू है, इसका हाफ करेंगे यानी कि इसे टू से डिवाइड करेंगे। सिंपली टू से फोर्टी टू को कैंसिल किया जा सकता है तो टू टू ज़ा फोर हो जाएगा। उसके बाद टू के टेबल में टू आता है वन टाइम पर, यानी कि रेडियस हमें यहाँ पर मिल जाता है ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। रेडियस हमें पता चल गया है। अब इस वाले पार्ट का एरिया फाइंड कर लेते हैं। एरिया फाइंड करने के लिए यहाँ पर लिखता हूं area of gold plus red region. Red region का अकेले एरिया हम फाइंड नहीं कर रहे हैं, हम गोल्ड और रेड दोनों का एरिया इकट्ठा फाइंड कर रहे हैं। सो इसके लिए फॉर्मूला यूज करेंगे एरिया ऑफ सर्किल यानी कि पाई आर स्क्वायर का। वैल्यूज पुट करना बिल्कुल सिंपल है। पाई की वैल्यू आपको पता ही है ट्वेंटी टू बाई सेवन होती है, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे आर का स्क्वायर। आर यहाँ पर ट्वेंटी वन है तो इसमें दो बार मल्टीप्लाई कर देंगे, ट्वेंटी वन मल्टीप्लाई में ट्वेंटी वन हमारा ये हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हो सेवन से ट्वेंटी वन को कैंसिल किया जा सकता है, सो सेवन थ्री जा हो जाएगा ट्वेंटी वन। अब जो भी वैल्यूज आई हैं सभी को मल्टीप्लाई कर लेंगे। ट्वेंटी टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्सटी सिक्स, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी वन को तो हमें मिलेगा one thousand three hundred eighty six centimetre square. ये एरिया है गोल्ड प्लस रेड वाले रीजन का, दोनों का एरिया मिलाकर है ये। हमें क्या फाइंड करना है? सिर्फ रेड वाले का। रेड वाले का फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, जो भी ये टोटल एरिया हमने फाइंड किया है गोल्ड प्लस रेड का, इसमें से गोल्ड वाले को माइनस कर देंगे जो हमने पीछे वाले पेज पर फाइंड किया था three hundred forty six point five centimetre square. So यहां पर मैं लिखूंगा area of red region. Red region का एरिया फाइंड करने के लिए जो भी हमारा वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड एटी सिक्स आया है इसमें से गोल्ड वाले एरिया को माइनस कर देंगे, यानी कि यहां पर आ जाएगा three hundred forty six point five. One thousand three hundred eighty six में से अगर माइनस करेंगे थ्री हंड्रेड फोर्टी सिक्स पॉइंट five को तो ये हमें मिल जाएगा one thousand thirty nine point five. अगर ये एरिया है तो हम इसके पीछे सेंटीमीटर स्क्वायर भी लगा देंगे। ये होगा सिर्फ रेड वाले इस रीजन का एरिया। पीछे वाले पेज पर हमने गोल्ड पार्ट का एरिया फाइंड कर लिया था, इस वाले पेज पर रेड वाले पार्ट का एरिया यहां पर हमने फाइंड कर लिया है। अब इससे आगे क्या करना है, इस ब्लू वाले पार्ट का एरिया फाइंड करना है और इसे करेंगे नेक्स्ट पेज पर। ब्लू वाले पार्ट का एरिया फाइंड करने के लिए जो ब्लू के अंदर दोनों कलर हैं, इन दोनों कलर का एरिया जो हमने यहां पर वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड एटी सिक्स find किया है ये हमें पता होना चाहिए। सो इसे याद रखना, काम आएगा अगले वाले पेज पर।
गोल्ड वाले पार्ट का एरिया फाइंड कर लिया, रेड वाले पार्ट का एरिया फाइंड कर लिया, ब्लू वाले पार्ट का एरिया फाइंड करने के लिए हमें पता होना चाहिए ब्लू वाले पार्ट का डायमीटर। सो डायमीटर के लिए बिल्कुल सेम कंडीशन रहेगी जो पीछे वाले पेज पर रेड के लिए थी। जो भी ये डायमीटर है इसको अगर 10.5 ऊपर की ओर और 10.5 नीचे की ओर बढ़ाएं, यहां पर लिख देते हैं, ये हमने यहां पर कितना बढ़ाया है 10.5, और इसे नीचे की तरफ भी हमने यहां पर बढ़ाया है इसे 10.5। क्वेश्चन में हमें ये दिया गया है कि जो भी हमारे ये कलर बैंड्स हैं इनकी चौड़ाई कितनी है 10.5 सेंटीमीटर। सो इन सभी को ऐड करेंगे। सबसे पहले यहां पर आ जाएगा 10.5, उसके बाद फिर से 10.5, या फिर बार-बार 10.5 लिखने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहां पर देख सकते हो, अगर 10.5 को 10.5 में ऐड करेंगे तो ये 21 हो जाता है। बिल्कुल इसी तरह से 10.5 को 10.5 में ऐड करेंगे तो यहां पर फिर से 21 हो जाता है। एक 21 हमें यहां पर दिया गया है, एक 21 इनसे बन जाएगा और एक तीसरा वाला 21 इनसे बन जाएगा, यानी कि 21 प्लस में 21 प्लस में 21 हो जाएगा, या फिर 21 मल्टीप्लाई में 3 कर देंगे तो इन सबका एडिशन हमें मिल जाएगा। सो डायमीटर कितना हो जाएगा, 21 मल्टीप्लाई में 3 यानी कि 63 हमें मिल जाएगा। डायमीटर हमें मिल गया है, रेडियस फाइंड करना बिल्कुल इजी है। जो भी हमारा डायमीटर 63 आया है ये यहाँ पर आ जाएगा और इसको डिवाइड कर देंगे 2 से। 2 से अगर 63 को कैंसिल करेंगे तो ये डेसिमल में जाएगा, सो कैंसिल करने की जरूरत नहीं है, आर की वैल्यू एज it is फॉर्मूले में रख देंगे। सो इस ब्लू वाले बैंड यानी कि ब्लू वाले पार्ट का एरिया फाइंड करने के लिए हमें ब्लू, रेड और गोल्डन इन तीनों का एरिया सबसे पहले फाइंड करना होगा, जिसमें हमारा आर हो जाएगा 63 अपॉन में 2। यहां पर लिखता हूं area of gold plus red plus blue regions, इन तीनों पार्ट का एरिया फाइंड करेंगे इकट्ठा और इसके लिए यूज करेंगे पाई आर स्क्वायर यानी कि एरिया ऑफ सर्किल। फॉर्मूला बिल्कुल सिंपल है, बार-बार बताने की जरूरत नहीं है। इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। पाई की वैल्यू आपको पता है 22/7 होती है और आर की वैल्यू यहां पर 63/2 हमें पुट करनी है। सो 63/2 यहां पर हमने लिख दिया है, आर का स्क्वायर है तो इसी में फिर से मल्टीप्लाई कर देंगे 63 अपॉन में 2। वैल्यूज पुट करने के बाद आप देख सकते हो 7 से 63 को कैंसिल किया जा सकता है 9 टाइम्स पर, बिल्कुल इसी तरह से 2 से 22 को कैंसिल किया जा सकता है गाइज 11 टाइम्स पर। जो जो भी वैल्यूज बची हैं उनको यहां पर लिख लेंगे, बिल्कुल सिंपल है, मल्टीप्लाई करके लिखेंगे। 11 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 99, मल्टीप्लाई में 63 हमारा एज it is रहेगा और डिनोमिनेटर में क्या बचा है यहां पर देख सकते हो 2 हमें दिया गया है, सो 2 यहां पर एज it is आ जाएगा। अब 99 को 63 से मल्टीप्लाई करेंगे, 99 को 63 से मल्टीप्लाई करने पर हमें मिलेगा 6237 और डिनोमिनेटर में 2 हमारा एज it is. 2 से हम ऊपर वाली वैल्यू को कैंसिल करेंगे। कैंसिल करना बिल्कुल सिंपल है गाइज। 2 के टेबल में 6 कितने पर आता है, 3 टाइम्स पर, सो यहाँ पर 3 आ जाएगा। उसके बाद 2 के टेबल में 2 आ कितने पर आता है, 1 टाइम्स पर, तो यहाँ पर 1 आ जाएगा। 2 के टेबल में 3 नहीं आता है, 3 से छोटी वैल्यू आती है 2 कितने पर, वन टाइम पर, यानी कि थ्री में से टू को माइनस करेंगे तो यहाँ पर बच जाएगा वन, वन के पीछे सेवन लगा लेंगे, सेवनटीन हो जाएगा और सेवनटीन टू के टेबल में नहीं आता है, सेवनटीन से छोटी वैल्यू आती है सिक्सटीन एट टाइम्स पर। सो यहाँ पर आ जाएगा हमारा एट, सेवनटीन में से सिक्सटीन को माइनस करेंगे तो बचेगा वन, वन के पीछे जीरो लगा लेंगे, यहाँ पर उसके बदले लगा देते हैं पॉइंट वन के पीछे जीरो लगाने से बन जाएगा टेन, टू के टेबल में टेन आता है फाइव टाइम्स पर, सो यहाँ पर आ जाएगा फाइव। ये हमारा एरिया आ गया है गोल्ड, रेड और ब्लू इन तीनों रीजन्स का मिलाकर। सो इसके पीछे लिख देंगे सेंटीमीटर स्क्वायर, एरिया है क्योंकि इन तीनों का रीजन का एरिया हमने फाइंड कर लिया है, लेकिन हमें तो सिर्फ ब्लू वाला फाइंड करना है। सो ब्लू वाला फाइंड करने के लिए जो रेड प्लस में येलो वाला रीजन है इसका एरिया माइनस कर देंगे, सॉरी रेड प्लस गोल्डन वाला जो रीजन है इसका एरिया माइनस कर देंगे। और इसका एरिया हमने पीछे वाले पेज पर कितना फाइंड किया था, गोल्ड प्लस में रेड वाले का एरिया था हमारा 1386। सो यहां पर लिखता हूं एरिया ऑफ ब्लू, ब्लू का एरिया कितना होगा 3118.5 में से हम माइनस करेंगे 1386 को, तो हमें ब्लू वाले रीजन का, ब्लू वाले पार्ट का एरिया मिलेगा। और 3118.5 में से 1386 को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा 1732.5। और ये एरिया है इस ब्लू वाले पार्ट का, ब्लू वाले बैंड का, ब्लू वाले रीजन का, तो इसके पीछे लगा देंगे सेंटीमीटर स्क्वायर। हमने अभी तक गोल्ड वाले पार्ट का एरिया फाइंड कर लिया है, रेड वाले पार्ट का एरिया फाइंड कर लिया है और अभी-अभी हमने यहाँ पर ब्लू वाले पार्ट का भी एरिया फाइंड कर लिया है। ब्लू वाले के बाद हमें इस ब्लैक वाले पार्ट का एरिया फाइंड करना है, इसको करते हैं नेक्स्ट पेज पर। और इस ब्लैक वाले पार्ट का एरिया फाइंड करने के लिए हमें पता होना चाहिए ब्लू, रेड और इस गोल्डन वाले पार्ट का एरिया जो यहां पर हमने फाइंड किया है 3118.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको याद रखना, ब्लैक वाले पार्ट का एरिया फाइंड करते समय ये हमारे काम आएगा। ब्लैक वाले पार्ट का एरिया फाइंड करने के लिए हमें इसका डायमीटर पता होना चाहिए और डायमीटर पता करने के लिए हमें कंडीशन क्या दी गई थी कि जो भी ये बैंड है इनकी विड्थ है 10.5 सेंटीमीटर, यानी कि अगर इसे ऊपर की ओर बढ़ाएंगे तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर 10.5। बिल्कुल इसी तरह से अगर नीचे की तरफ बढ़ाएंगे तो ये भी हमारा हो जाएगा 10.5। दोनों तरफ हमने 10.5, 10.5 बढ़ा दिया है। सो डायमीटर क्या होगा ये हमें पता लगाना होगा। डायमीटर पता लगाने के लिए जो भी हमारी ये वैल्यूज हैं सबको ऐड कर देंगे। 10.5 को 10.5 में ऐड करेंगे तो हो जाएगा 21। इन दोनों को ऐड करने पर हमें 21 मिला। बिल्कुल इसी तरह से 10.5 में 10.5 ऐड करेंगे तो ये भी हमें 21 मिलेगा और ये वाले जो 10.5 है इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमें 21 मिलेगा। यहां पर आप देख सकते हो 21 प्लस में 21 प्लस में 21 और एक ये वाला भी 21, चार बार 21 को हमें ऐड करना है, यानी सिंपली डायमीटर क्या हो जाएगा 21 मल्टीप्लाई में फोर। ट्वेंटी वन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा एटी फोर। डायमीटर हमें पता चल गया है तो रेडियस फाइंड करना बिल्कुल इजी होता है। यहाँ पर लिखेंगे स्मॉल आर इक्वल्स का साइन लगाएंगे, जो भी डायमीटर की वैल्यू यानी कि 84 है उसको डिवाइड कर देंगे 2 से तो हमें रेडियस मिल जाएगा। अब यहाँ पर जो भी हमारा ये 84 है इसको 2 से इजीली कैंसिल किया जा सकता है। 2 से 8 को कैंसिल करेंगे 4 टाइम्स पर, उसके बाद 2 से 4 को कैंसिल करेंगे 2 टाइम्स पर। जो भी हमारा ये रेडियस है इसकी वैल्यू मिल गई हमें 42 सेंटीमीटर। रेडियस की वैल्यू हमें 42 मिल गई है तो बिल्कुल सिंपल, जो भी हमारा ब्लैक, ब्लू, रेड और गोल्डन ये पार्ट हैं इन सभी का इकट्ठा एरिया फाइंड किया जा सकता है इस रेडियस का यूज करके। सो यहां पर लिखता हूं area of gold plus red plus blue plus black, जो भी ये चारों पार्ट हैं सेंटर से गोल्ड, रेड, ब्लू और ब्लैक, इन सभी का इकट्ठा एरिया हमें मिलेगा। फॉर्मूला यूज करेंगे इसके लिए पाई आर स्क्वायर, आर की वैल्यू रखेंगे 42, सो सिंपल वैल्यूज पुट करनी है, पाई की जगह पर पुट कर देंगे 22 बाई सेवन। इसके बाद आर का स्क्वायर है यानी कि आर को दो बार आपस में ही मल्टीप्लाई कर देंगे। आर की वैल्यू 42 है तो यहाँ पर 42 आ जाएगा, फिर से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे 42। 7 से 42 को कैंसिल किया जा सकता है, सेवन सिक्स जा होता है 42, कैंसिल करने पर हमें 6 मिल गया। इसके बाद जो भी ये वैल्यूज हैं इनको मल्टीप्लाई कर लेंगे, 22 को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 132 और इसमें मल्टीप्लाई करना है हमें 42। 132 को 42 में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 5544 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये एरिया आ गया हमारा ब्लैक, ब्लू, रेड और गोल्डन इन सभी पार्ट्स का एरिया मिलाकर। लेकिन हमें तो सिर्फ ब्लैक वाले पार्ट का एरिया फाइंड करना है। ब्लैक वाले पार्ट का एरिया फाइंड करने के लिए इस पूरे एरिया में से ब्लू, रेड और गोल्डन इन तीनों का मिलाकर एरिया माइनस कर देंगे। इन तीनों पार्ट का एरिया हमने पीछे वाले पेज पर फाइंड किया था 3118.5, इसको माइनस कर देंगे इसमें से। सो यहां पर मैं लिखता हूं एरिया ऑफ ब्लैक, इस ब्लैक वाले पार्ट का एरिया फाइंड करने के लिए जो भी हमारा टोटल एरिया आया है 5544, इसमें से माइनस कर देंगे ब्लू, रेड और गोल्डन वाले पार्ट का एरिया। इन तीनों का मिलाकर कितना था 3118.5 यहां पर लिख दिया जाएगा। 5544 में से अगर माइनस करेंगे 3118.5 को तो हमें मिलेगा 2425.5। ये एरिया होगा इस ब्लैक वाले पार्ट का। एरिया है तो इसके आगे आ जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर, इसकी यूनिट हो जाएगी। ब्लैक वाले पार्ट का एरिया फाइंड हो गया है। हमने इससे पहले गोल्ड, रेड और ब्लू वाले पार्ट का एरिया भी फाइंड कर लिया है। बचा कौन सा? व्हाइट वाला पार्ट। इसका एरिया फाइंड करते हैं नेक्स्ट पेज पर। और इसका एरिया फाइंड करने के लिए हमें याद क्या रखना है, जो भी हमने गोल्ड, रेड, ब्लू और ब्लैक वाले पार्ट का टोटल एरिया फाइंड किया था इसको ध्यान में रखना। जो व्हाइट वाला पार्ट है उसका एरिया फाइंड करने के लिए इसका यूज किया जाएगा।
गोल्ड, रेड, ब्लू, ब्लैक के बाद व्हाइट वाले पार्ट का एरिया फाइंड करने के लिए यहाँ पर इस डायमीटर को ऊपर की तरफ भी 10.5 एक्सटेंड करना पड़ेगा और नीचे की तरफ भी 10.5 एक्सटेंड करना पड़ेगा। सो इसे बढ़ा देते हैं ऊपर की ओर, ये हमने यहाँ पर बढ़ाया 10.5, बिल्कुल इसी तरह से इसे नीचे की ओर भी एक्सटेंड किया है, ये भी हमारा 10.5 होगा। इन सभी वैल्यूज को ऐड कर देंगे इस फुल डायमीटर को फाइंड करने के लिए। सो यहाँ पर मैं लिख देता हूं डी इक्वल्स का साइन लगा देता हूं। इक्वल साइन के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो पेयर बना सकते हो 10.5, 10.5, इन दोनों को मिलाकर हो गया 21। बिल्कुल इसी तरह से इन दोनों को मिलाकर भी 21 हो गया, इन दोनों को मिलाकर भी और इन दोनों को मिलाकर भी 21 हो गया। कितनी बार हमें 21 मिल जाता है? एक बार यहां से, दूसरी बार यहां से, तीसरी बार यहां से, चौथी बार और पांचवी बार यहां से। 21 को 5 से मल्टीप्लाई करने पर हमें डायमीटर मिलेगा इस व्हाइट वाले पार्ट तक के रीजन का। 21 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा 105। अगर रेडियस हमें निकालना है तो सिंपल है, डायमीटर की जो भी वैल्यू है 105 इसके डिनोमिनेटर में रख देंगे 2 को। कंप्लीट इसे कैंसिल नहीं किया जा सकता है, सो आर की एज इट इज वैल्यू फॉर्मूले में रखेंगे। सो यहां पर मैं लिखता हूं area of gold plus red plus blue plus black plus white, यानी कि इन सभी रीजन का एरिया इकट्ठा अगर हमें फाइंड करना है तो उसके लिए फॉर्मूला यूज करेंगे पाई आर स्क्वायर। बार बार यही बता रहा हूं मैं। पाई की वैल्यू यहां पर पुट कर देंगे हम 22 अपॉन में 7, इसके बाद मल्टीप्लाई कर देंगे। सेंटर से जो व्हाइट वाला पार्ट है इस एज का जो रेडियस है यहां पर हमने फाइंड किया है 105 अपॉन में 2, सो यहां पर आ जाएगा 105 अपॉन में 2। आर का यहां पर स्क्वायर है तो इसी को दो बार मल्टीप्लाई करेंगे, सो फिर से आ जाएगा 105 अपॉन में 2। 7 से 105 को कैंसिल किया जा सकता है, सेवन वन ज़ा हो जाएगा यहाँ पर 7, इसके बाद 10 में से 7 को माइनस करेंगे बचेगा 3, 3 के पीछे 5 लगाने पर हो जाएगा 35। 7 के टेबल में 35 आता है 5 टाइम्स पर, यानी कि 105 को 15 टाइम्स पर 7 से कैंसिल कर दिया हमने। अब 2 से 21 को भी कैंसिल कर देंगे सिंपली 11 टाइम्स पर। जो जो भी वैल्यूज हमारी बची हैं सभी को मल्टीप्लाई कर लेंगे। 11 को 15 से मल्टीप्लाई करेंगे, जो भी वैल्यू आएगी उसको 105 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, यानी कि ये आ जाएगा हमारा 17,325। और इसके डिनोमिनेटर में यहाँ पर जो ये 2 बचा है ये एज इट इज यहाँ पर लिख दिया जाएगा। अब सिंपली जो भी हमारी ऊपर वाली वैल्यू है इसको 2 से कैंसिल करेंगे तो हमें एरिया मिल जाएगा इस पूरे पार्ट का। 2 से इसको कैंसिल करेंगे, 2 के टेबल में 17 नहीं आता है, 17 से कम 8 टाइम्स पर 16 आता है, सो यहां पर आ जाएगा 8, 17 में से 16 को माइनस करेंगे तो बचेगा 1, 1 के पीछे 3 लगाने पर 13 हो जाएगा। 2 के टेबल में 6 टाइम्स पर आ जाता है 12, 13 में से 12 को माइनस करेंगे तो मिल जाएगा 1, 1 के पीछे ये 2 लगाएंगे तो हो जाएगा 12। 3 के टेबल में, सॉरी 2 के टेबल में 12 आता है 6 टाइम्स पर, सो यहां पर हमने ये 6 लिख दिया है। इसके बाद यहां पर 5 है, 2 के टेबल में 5 नहीं आता है, 4 आता है, कितने पर, टू टाइम्स पर। सो यहाँ पर हमने टू लिख दिया है, फाइव में से फोर को माइनस करेंगे तो बचेगा वन, टू से छोटा है तो पॉइंट लगाकर वन के पीछे जीरो लगा देंगे, हो जाएगा टेन। टू के टेबल में टेन आता है फाइव टाइम्स पर, यानी कि सिंपल वर्ड्स में 17,325 को टू से कैंसिल करेंगे तो हमें मिलेगा 8662.5। ये एरिया होगा इस व्हाइट, ब्लैक, ब्लू, रेड और गोल्डन इन सभी पार्ट्स का एरिया। ये एरिया है तो इसके आगे यूनिट भी लिख देंगे सेंटीमीटर स्क्वायर। हमें क्या फाइंड करना था, सिर्फ व्हाइट वाले पार्ट का एरिया। सो यहां पर लिखता हूं एरिया ऑफ व्हाइट। व्हाइट वाले पार्ट का एरिया फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, जो भी हमारा ये पूरा पार्ट है जिसका एरिया यहां पर हमने फाइंड किया है 8662.5, इसमें से माइनस कर देंगे व्हाइट वाले पार्ट के अंदर जो भी एरिया आता है, यानी कि blue sorry black plus blue plus red plus में गोल्ड, जो हमने पीछे वाले पेज पर फाइंड किया था 5544, इसको माइनस कर दिया जाएगा। सो यहां पर यह आ जाएगा 5544। माइनस करने पर हमें व्हाइट वाले पार्ट का एरिया मिल जाएगा। अगर हम 8662.5 में से 5544 को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा गाइज 3118.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये होगा हमारे व्हाइट वाले पार्ट का एरिया। क्वेश्चन में हमें आर्चरी बोर्ड दिया गया था, इसके अंदर जो भी अलग-अलग कलर रीजन्स हैं इन सभी का एरिया अलग-अलग हमें फाइंड करना था। सो गोल्ड का फाइंड कर लिया, रेड का यहां पर फाइंड कर लिया, ब्लू का यहां पर फाइंड कर लिया, ब्लैक का यहां पर फाइंड कर लिया और फाइनली व्हाइट वाले पार्ट का भी एरिया यहां पर हमने फाइंड कर लिया है। तो इसी व्हाइट वाले एरिया के साथ क्वेश्चन नंबर थ्री फाइनली हो जाता है कंप्लीट। अब इससे आगे यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट वाले पेज पर। क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें है the wheels of a car are of diameter 80 centimetre each, how many complete revolutions does each wheel make in 10 minutes when the car is travelling at the speed of 66 kilometre per hour. Question number four में कार है, उसके हर एक व्हील्स का डायमीटर हमें दिया गया है 80 सेंटीमीटर। अगर कार 10 मिनट तक 66 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से मूव करती है तो हमें बताना है जो भी कार के टायर्स हैं वो कितने रेवोल्यूशंस कंप्लीट करते हैं, कितने टोटल चक्कर लगाते हैं। सो सॉल्यूशन में सबसे पहले हमें दो चीज दी गई है, स्पीड 66 किलोमीटर पर आवर और टाइम दिया गया है 10 मिनट्स। इनके सामने यहां पर लिख देता हूं, स्पीड दी गई है 66 किलोमीटर पर आवर और टाइम दिया गया है 10 मिनट्स का। स्पीड और टाइम हमें दिया गया है तो 10 मिनट्स में 66 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कितना डिस्टेंस कार कवर करेगी ये फाइंड कर लेते हैं सबसे पहले। सो फॉर्मूला यूज करेंगे स्पीड इक्वल्स टू में डी यानी कि डिस्टेंस अपॉन में टाइम। हमें क्या फाइंड करना है, डिस्टेंस। तो टी यहां पर डिवाइड में है, इस साइड भेज देंगे तो हो जाएगा मल्टीप्लाई में, यानी कि डिस्टेंस का हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, स्पीड मल्टीप्लाई में टाइम। जो भी हमारा ये डिस्टेंस फाइंड करने का फॉर्मूला है यहाँ पर लिख लेता हूँ। डिस्टेंस इक्वल्स टू में स्पीड मल्टीप्लाई में टाइम। यहाँ पर वैल्यू पुट करनी है। वैल्यू पुट करने से पहले हमें समझना होगा कि जो स्पीड है 66 किलोमीटर पर आवर में दी गई है, लेकिन टाइम यहाँ पर हमें मिनट्स में दिया गया है, यानी कि जो भी हमें ये टाइम मिनट्स में दिया गया है इसको सेम यूनिट आवर में चेंज करना पड़ेगा। 10 मिनट्स को आवर में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, एक साइड में कर लेते हैं, 10 लिखा, इसको डिवाइड कर देंगे। एक घंटे में कितनी मिनट्स होती हैं, 60 मिनट्स, सो इसे 60 से डिवाइड कर देंगे। ऊपर भी जीरो है नीचे भी जीरो है, तो जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा। बचा क्या हमारा 1 अपॉन में 6, यानी कि 10 मिनट्स को जब हम आवर्स में चेंज करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 1 अपॉन में 6। 10 मिनट्स को आवर्स में चेंज करने पर हमें मिल जाएगा 1 बाई सिक्स आवर्स। जो भी हमारा ये टाइम है इसको हमने आवर्स में चेंज कर लिया है, तो अब वैल्यूज पुट कर सकते हैं। डिस्टेंस की जगह पर डी हमारा एज it is आ जाएगा, स्पीड यहाँ पर हमें 66 किलोमीटर दी गई है, एस की जगह पर पुट कर देंगे, मल्टीप्लाई में आ जाएगा टाइम जो हमने आवर्स में फाइंड किया है, यानी कि 1 अपॉन में 6। वैल्यूज पुट कर दी हैं तो कैलकुलेशन बिल्कुल सिंपल है। 6 से 66 को कैंसिल किया जा सकता है। 11 टाइम्स पर डिस्टेंस हमारा कितना आ जाएगा, यहाँ पर देख सकते हो वैल्यूज कौन सी बची हैं हमारी 11 और 1। 11 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा 11, और क्या होगा ये किलोमीटर में, क्योंकि यहाँ पर यूनिट क्या दी गई है किलोमीटर पर आवर में, तो डिस्टेंस हमारा हमें मिलेगा 11 किलोमीटर्स। अब जो भी हमारा ये 11 किलोमीटर डिस्टेंस आया है इसको सेंटीमीटर में चेंज करना पड़ेगा। और क्यों चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि कार के टायर्स का डायमीटर हमें सेंटीमीटर में दिया गया है। सो 11 किलोमीटर्स को सेंटीमीटर में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, 1 लाख से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि एक किलोमीटर में 1 लाख सेंटीमीटर होते हैं। सो 11 किलोमीटर जो हमारा डिस्टेंस है इसको अगर हम सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा 11 लाख, 11 के पीछे 5 बार 0 लग जाएगी, तो ये सेंटीमीटर में चेंज हो जाएगा। हमें ये पता लग गया है कि टोटल डिस्टेंस कितना कवर होता है। अब ये देखना है कि कितने कंप्लीट रेवोल्यूशन होते हैं। सो उसके लिए फॉर्मूला यहां पर लिखता हूं, number of revolution equals to में टोटल डिस्टेंस अपॉन में डिस्टेंस इन वन रेवोल्यूशन। अगर टोटल डिस्टेंस को डिवाइड कर दिया जाए एक रेवोल्यूशन के डिस्टेंस से तो हमें पता चल जाएगा कि टोटल कितने रेवोल्यूशन यानी कि कितने कंप्लीट चक्कर लगाए हैं टायर्स ने। सो यहाँ पर जो ये टोटल डिस्टेंस है ये तो हमने फाइंड कर लिया था 11 लाख, सो इसकी जगह पर पुट कर देते हैं टोटल डिस्टेंस की जगह 11 लाख, 5 जीरो इसके पीछे लगा देंगे। अब बारी आ जाती है डिनोमिनेटर में, डिस्टेंस इन वन रेवोल्यूशन, एक रेवोल्यूशन में कितना डिस्टेंस कवर होगा। सपोज कर लीजिए ये कार का टायर है, इसका डायमीटर हमें 80 दिया गया है। अगर रेडियस फाइंड करेंगे, यहां पर लिख लेते हैं d इक्वल्स टू में डायमीटर दिया गया है हमें 80 सेंटीमीटर। अगर हमें रेडियस निकालना है तो r इक्वल्स टू में क्या हो जाएगा 80 अपॉन में 2, 2 से 8 को कैंसिल करेंगे 4 टाइम्स पर और 0 एज इट इज लग जाएगी। रेडियस आ जाता है हमारा 40 सेंटीमीटर। अब जो भी हमारा ये टायर है इसका कंप्लीट रेवोल्यूशन कब होगा? सपोज कीजिए ये टायर इस पॉइंट से चलना शुरू कर देता है और एक कंप्लीट रेवोल्यूशन कब होता है? इसके सरकमफ्रेंस कंप्लीट होने पर, यानी कि डिस्टेंस इन वन रेवोल्यूशन इसकी जगह पर आ जाएगा सरकमफ्रेंस ऑफ दिस टायर। और सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला आपको पता ही होगा, वो होता है टू पाई आर. यहाँ पर एक साइड में मैंने फॉर्मूला लिख दिया है, इसकी डायरेक्ट वैल्यूज यहाँ पर डिनोमिनेटर में पुट करेंगे। टू हमारा एज इट इज आएगा, मल्टीप्लाई में पाई की वैल्यू हो जाती है हमारी ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन और मल्टीप्लाई में आ जाएगा आर जो हमने यहाँ पर फोर्टी सेंटीमीटर फाइंड किया है, सो इसकी वैल्यू यहाँ पर फोर्टी पुट कर दी। अब इससे नेक्स्ट स्टेप में बिल्कुल सिंपल सिंपल कैलकुलेशन है। ऊपर की साइड हमारा इलेवन लाख एज इट इज आ जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हो नीचे जो वैल्यूज हैं ट्वेंटी टू अपॉन सेवन डिनोमिनेटर में फ्रैक्शन दिया गया है और फ्रैक्शन के जो नीचे वाली वैल्यू है वो ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाती है, यानी कि सेवन यहाँ पर जो ये है ये ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा इलेवन लाख में। इसके अलावा जो भी हमारी वैल्यूज हैं टू मल्टीप्लाई में ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई में फोर्टी एज इट इज आ जाएंगी। अब नेक्स्ट स्टेप में जो भी वैल्यूज कैंसिल होती हैं उनको कैंसिल करेंगे। फोर्टी के पीछे जीरो है, इलेवन लाख में भी जीरो है, सो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गई। इसके अलावा इलेवन के टेबल में इलेवन भी आता है, ट्वेंटी टू भी आता है, सो इलेवन वन ज़ा इलेवन हो जाएगा और इसके पीछे कितनी जीरो है, एक दो तीन चार, ये जीरो इस वन के पीछे एज इट इज लग जाएंगी। एक दो तीन चार जीरो हमने यहाँ पर लगा दी हैं। इलेवन से हमने इस वैल्यू को कैंसिल किया है तो नीचे की साइड भी इलेवन से यहाँ पर हम ट्वेंटी टू को कैंसिल कर सकते हैं। इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू हो जाता है। अब जो भी वैल्यूज बची हैं उनको कैलकुलेट कर लेंगे। यहाँ पर हमारा टेन थाउजेंड है, इसको सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सेवेंटी थाउजेंड। इसके बाद नीचे की साइड में आप देख सकते हो कौन कौन सी वैल्यू बची है, टू मल्टीप्लाई में टू मल्टीप्लाई में फोर, टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा फोर, फोर को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा सिक्सटीन। अब कैलकुलेशन हमारी बिल्कुल सिंपल हो गई है। सेवेंटी थाउजेंड को सिक्सटीन से कैंसिल करना है। सिक्सटीन का टेबल तो आपको आता ही होगा, ये उम्मीद करके चलते हैं। सो सिक्सटीन से सेवेंटी थाउजेंड को कैंसिल करेंगे। सबसे पहले सिक्सटीन फोर ज़ा ये हो जाता है सिक्सटी फोर, सेवेंटी में से सिक्सटी फोर को माइनस करेंगे तो बचेगा सिक्स, सिक्स के पीछे ये वाली जीरो लगाएंगे तो हो जाता है सिक्सटी। सिक्सटीन के टेबल में सिक्सटी से कम वैल्यू आती है थ्री टाइम्स पर फोर्टी एट, सिक्सटी में से फोर्टी एट को माइनस करेंगे तो मिलेगा हमें ट्वेल्व, ट्वेल्व के पीछे ये वाली जीरो लगा लेंगे तो हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। सिक्सटीन के टेबल में वन हंड्रेड ट्वेंटी नहीं आता है लेकिन वन हंड्रेड ट्वेल्व आता है सेवन टाइम्स पर। सो यहां पर आ जाएगा सेवन, वन हंड्रेड ट्वेंटी में से वन हंड्रेड ट्वेल्व को माइनस करेंगे तो आ जाएगा एट, एट के पीछे ये लास्ट वाली जीरो लगाएंगे तो हो जाएगा एटी और सिक्सटीन के टेबल में एटी आ जाता है फाइव टाइम्स पर। यानी कि जो भी कार के टायर हैं वो दस मिनट में सिक्सटी सिक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलेंगे तो फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव कंप्लीट रेवोल्यूशंस होंगे। यही हमें फाइंड करना था क्वेश्चन नंबर फोर में। 4375 कंप्लीट होते हैं रेवोल्यूशन 10 मिनट्स लगातार चलने पर 66 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से टायर्स के। सो यही हो जाएगा हमारा आंसर, लास्ट में यहां पर लिख देंगे। Therefore number of complete revolutions equals to में 4375। ये हो गया आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर हुआ कंप्लीट। एक्सरसाइज का लास्ट यानी कि क्वेश्चन नंबर फाइव, उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। एक्सरसाइज का लास्ट यानी कि क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें है take the correct answer in the following and justify your choice. If the perimeter and the area of circle are numerically equal then the radius of the circle is. Question number five में हमें यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, जो सही है उसको चूज करना है और जस्टिफाई भी करना है। सो प्रॉब्लम क्या है, पेरीमीटर है सर्किल का और एरिया है सर्किल का जो एक दूसरे के इक्वल हैं, तो हमें बताना है सर्किल का रेडियस क्या होगा। इसका आंसर हो जाएगा गाइज टू यूनिट्स, यानी कि ए ऑप्शन हमारा सही होगा। अब सही कैसे है इसकी जस्टिफिकेशन दे देता हूं। कंडीशन क्या दी है, सर्किल का पेरीमीटर यानी कि सर्किल का सर्कमफ्रेंस और सर्किल का एरिया एक दूसरे के इक्वल है। सर्किल के पेरीमीटर का फॉर्मूला होता है टू पाई आर इक्वल है ये एरिया ऑफ सर्किल यानी कि पाई आर स्क्वायर के। ये कंडीशन हमें दी गई है। सो इसको सोल्व करेंगे तो इस साइड में भी पाई है, इस साइड में भी पाई है, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा। पाई कैंसिल होने के बाद इस साइड में बचेगा टू are, इसको इस साइड में लिख देते हैं टू आर इक्वल्स का साइन लगा के यहाँ पे हमारा है आर स्क्वायर। किसी भी वैल्यू पे स्क्वायर लगा है उसका मतलब होता है कि वो वैल्यू खुद से ही मल्टीप्लाई है, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं आर मल्टीप्लाई में आर। आप देख सकते हो इस साइड में भी आर है, इस साइड में भी आर है, तो आर से आर कैंसिल हो जाएगा। यहां पर हमारा बच जाता है टू इक्वल्स टू में वैल्यू क्या बचती है हमारी यहां पर आर. सो ये आ गई हमारी आर यानी कि रेडियस की वैल्यू टू। मैंने पहले ही बता दिया था आपको कि टू यूनिट्स हमारा सही आंसर होगा। अगर किसी भी सर्किल का पेरीमीटर और एरिया एक दूसरे के इक्वल है तो उस सर्किल का रेडियस होता है टू यूनिट्स। यहां पर ये जस्टिफिकेशन हो गई और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सो इस जस्टिफिकेशन और आंसर के साथ क्वेश्चन नंबर फाइव हो जाता है कंप्लीट। इसी क्वेश्चन नंबर फाइव के साथ एक्सरसाइज 12.1 हो जाती है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा सभी क्वेश्चन आपको समझ आए होंगे। अगर समझ आए हैं तो वीडियो को लाइक करो, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर करो और जितने भी नए स्टूडेंट आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लो। क्लास टेंथ के एजुकेशनल वीडियोस इसी तरह से चैनल पर आती रहेंगी। इसके अलावा चैप्टर नंबर ट्वेल्व के जो भी ये अदर पार्ट्स हैं सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, सभी पार्ट्स को देख लेना और अच्छी तरह से समझ लेना गाइज।